हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं जो आपको CSIR exam है उसकी प्रिपरेशन को बिना किसी Coaching के किस तरीके से करेंगे, ठीक है ना। देखिए, मैं आपको जो भी सोर्स बताऊंगा ना वो एक बेस फ्रेम होगा जिसके थ्रू आप उसको यूज़ करके आप एक अच्छे कंफर्टेबल पोजीशन में पहुंच सकते हो फॉर this exam, ठीक है। Syllabus भले ही आपको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा बहुत अजीब है, ये Syllabus सिर्फ यूपीएससी वाले कैंडिडेट्स के लिए है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। सबसे पहले आपको ये समझना है कि आपका कोई भी बैकग्राउंड है, आप एसएससी के भी स्टूडेंट हो तो उसको आराम से कर सकते हो। कंफर्टेबल फेज है कि आप आराम से इसको कर सकते हो। देखिए, मैंने ऑलरेडी एक CSIR वाली वीडियो डाली है, इसमें मैंने बताया कि एग्जाम का पैटर्न क्या है, किस तरीके से, तो बहुत ज़्यादा उस पर बात नहीं करेंगे हम लोग। यहाँ सोर्स पे बात करेंगे कि आखिर कौन-कौन से सोर्स को हमको यूज़ करना है और कंफर्टेबली हमको उस Cutoff क्लियर को क्लियर करना है। एग्जाम अभी हुआ नहीं था हाल फिलहाल में, तो आप डायरेक्टली Cutoff प्रेडिक्ट करना भी मत, और अगर कोई वीडियो मिलता है Cutoff प्रेडिक्शन का तो उसको भी देखना मत, ठीक है। बहुत सारे, अ, ऐसे स्टेट मेंबर मिल जाएंगे आपको जो आपको इल्यूजन में डालेंगे और cut off cut off cut off करेंगे, लेकिन Cutoff के पीछे मत करना। आप अपने कंटेंट को, Syllabus बहुत ही वेल डिफाइंड उन्होंने दिया है, उस पर फोकस करो और आप अपनी तरफ से जो कर सकते हो करो, उसके बाद देखा जाएगा जो होगा एग्जाम में, ठीक है। पेपर 1 प्लस पेपर 2 आपको 150 प्लस 200 मार्क्स का ऑलरेडी मेंशनड है, ठीक है, इसमें कुछ सोचने वाली बात नहीं है। फिर सेकंड लेवल पे जाओगे तो डिस्क्रिप्टिव पेपर 150 मार्क्स का होगा, इस दोनों को क्वालिफाई करोगे कंबाइंडली, then आपको SO के लिए इंटरव्यू देना होगा, ASO के लिए सीपीटी टेस्ट देना होगा, प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ठीक है। ये हो गया आपका बेसिक स्ट्रक्चर, इससे ज़्यादा बात करने की जरूरत नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं आखिर Syllabus को किस तरीके से सिंप्लीफाई किया जाएगा। अगर हम लोग बात करेंगे Syllabus सिंप्लीफिकेशन की, सबसे पहले मैं आपको बोलूंगा अगर आप तैयार हो या नहीं हो, सबसे पहले फॉरमोस्ट आपको तैयार करना है modern Indian history. Modern Indian history को आपको सबसे पहले तैयार करना है। अच्छा, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में भी जो Syllabus में मेंशन है पहले उसको हम लोग देखते हैं, फिर बात करेंगे। लिखा है history of India and Indian national movement. History of India and Indian national movement directly आपको ये बताता है कि आप 1905 से लेकर के 1905 से लेकर के 1947 तक की मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाले पार्ट को अच्छे तरीके से तमीज से पढ़ लो, ठीक है। इसके लिए करना क्या है, देखिए सबसे अच्छा सोर्स, जैसा आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस और जो टाइम गिवन है आपको एग्जाम में, उसको अगर ध्यान रखें, और ये भी बात ध्यान रखना है दिमाग में कि ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई, कोई स्टिक घुमाया और पता चल गया कि यही आने वाला है, ऐसा ही आने वाला है, इसी लेवल का आने वाला है, ठीक है। तो आप उसको क्लासीफाई कर सकते हो अपने दिमाग में किस तरीके से आ सकता है। देखिए यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन तो नहीं पूछना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, और नहीं पूछेगा भी, है ना। तो उस क्वेश्चन के लेवल को आप कहीं भी कहीं ना कहीं, मान लो अगर आप यूपी पीसीएस की पेपर देखे हो या फिर किसी स्टेट पीसीएस की पेपर जहां पे थोड़ा सा स्टैंडर्ड लेवल ऑफ क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, तो मैं इस पेपर को यूपी पीसीएस, ठीक है, के साथ ले जा करके पेपर की लेवल को आप अगर देखोगे तो सीजीएल तक ले जा सकते हो, उससे नीचे आपको आने की जरूरत नहीं है। और यूपी पीसीएस के लेवल से ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं है। आप इक्विवेलेंसी देख सकते हो, वैसे क्वेश्चंस जो कॉम्प्लेक्सिटी को कम कम रखता है लेकिन वन लाइनर अप्रोच का हो, उस पर आप फोकस कर सकते हो, ठीक है। तो ये मेरे अकॉर्डिंग है। देखो मैं अभी भी कह रहा हूँ कि कोई मैजिक स्टिक नहीं है जिससे हम ये पता लगा लें, क्योंकि एग्जाम 2013 में हुआ था, बहुत पहले एग्जाम हुआ था, अब इसको जज नहीं कर सकते हो आप। लेकिन हाँ, आपको कुछ तो प्रेडिक्टेबिलिटी रखना होगा जिसके अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन करोगे, है ना। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और थोड़ा सा फ्री माइंड से करोगे तो समझ में आएगा कि हाँ इस तरीके से अप्रोच रखेंगे तो हम इस तरीके से बढ़ सकते हैं। Syllabus बहुत ही वेल डिफाइंड है, ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है, इसको आप ध्यान रखोगे, ठीक है। चलिए पहले मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की बात कर लेते हैं। देखिए मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में सिंपल सा सोर्स मैंने रखा है, बहुत ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। घटना चक्र की एक बुक आती है, थोड़ी मोटी बुक है, बल्कि बुक है, दो ढाई सौ पेज की होगी। उसमें से आपको सबसे पहले ना नाइनटीन ज़ीरो फाइव से लेकर 1947 वाले पार्ट को देखना है। 1905 से लेकर 1947 तक, मतलब बंगाल डिवीजन से लेकर इंडिया के फ्रीडम तक, ये आपको देखना है, ठीक है ना। देखिए आप, आपकी इच्छा, आप घटना चक्र लगाओ उठा के, मतलब कंप्लीट उसको सॉल्व करो line by line with proper explanations. देखिए इस एक्सप्लेनेशंस को मूव नहीं करना है, एक्सप्लेनेशन पार्ट पार्ट से मान लीजिए अगर 100 क्वेश्चन है घटना चक्र में, आ, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, तो एक्सप्लेनेशन को ऐड करोगे तो वो 200 क्वेश्चन हो जाता है। मतलब बहुत सारे एडिटिव इन्फॉर्मेशन रिपीटेडली आपके ब्रेन में आएगा ना, तो आप आराम से उसको रिकॉल कर पाओगे। इवन दो अगर आपकी जीएस बहुत अच्छी भी नहीं है तो भी आप इसको इस तरीके से खेल सकते हो। दूसरी बात कि देखो यही वीडियो इसी को 1905 से लेकर 1947 तक ये मैंने डाला था आपको ईपीएफओ के वक्त, ये देख सकते हो 7 घंटे 43 मिनट की वीडियो है, आप इससे इसको बेनिफिट ले सकते हो। यहाँ से आपको ये होगा, मैंने प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ इसको डाला है और आप इससे देख सकते हो। या फिर कहीं पे भी किसी ने भी अगर घटना चक्र की इस वीडियो को डाल रखा है, आप उसको देख के आराम से ले सकते हो बेनिफिट, ठीक है ना। ये आपको यूट्यूब में प्लेलिस्ट बनी हुई है घटना चक्र की, वो उसमें मिल जाएगा, ठीक है। ये हुआ मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का पहला पार्ट, जिसको पढ़ने के बाद एक काम करना, सबसे पहले स्टार्ट कैसे करेंगे हम, देखो स्टार्ट करेंगे एक ल्यूसेंट की बुक रखेंगे। अगर आप हिंदी मीडियम ल्यूसेंट की हो तो ब्लू कलर की एक बुक आती है, इंग्लिश मीडियम वाले हो तो येलो कलर की बुक आती है, ठीक है। उससे पहले काम करना 1905 से 1947 को रीड करना आराम से। ये मत सोचना कि अभी मुझे पूरी की पूरी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन को याद करना है, बिल्कुल नहीं याद करना। अब ऐसे नहीं सोचना कि तिलक डाइड इन 1920 तो हमको ये बात दिमाग में होना चाहिए अभी कि अभी होना ही चाहिए, ऐसी कोई जरूरत नहीं है। आप इन्फॉर्मेशन को बढ़ाओ, कौन पहले आया, डच ईस्ट इंडिया कंपनी आया या फिर कौन विजिट किया, पहले तो मान लो एडवेंट आप नहीं पढ़ो स्टार्टिंग में, लेकिन आपको 1905 से 1947 को करना है। 1947 करना है तो कनेक्टिविटी लाना होगा। वैसे बंगाल डिवीजन हुआ, बंगाल डिवीजन हुआ तो स्वदेशी आंदोलन आया, स्वदेशी आंदोलन आया, लोग क्रुद्ध हो गए। फिर 1907 में क्या हुआ, सूरत स्प्लिट हो गया, किस तरीके से आगे बढ़े, फिर मुस्लिम लीग अलग हो गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, 1916 में फिर से राजकुमार शुक्ल जी गए, फिर जाकर के बोले कि नहीं भाई ऐसे नहीं होगा, हमारे पास हमारे चंपारण में ये इशू हो रहा है फार्मर्स पे, तो गांधी जी आपको चलना पड़ेगा। 1916 में और क्या हुआ, 1916 में और इंटरेस्टिंग चीज़ें हुई। पहली चीज़ें इन्फॉर्मेशन तो आप ये कह सकते हो कि मुस्लिम लीग भी आया और जो हमारे मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट अलग हुए थे वो भी अपने क्लोज आए। तो कुछ चीज़ें हैं जो आपको कनेक्टिविटी बना के पढ़नी होगी। तो ये वीडियो जो मैं कराया हूँ ना, उसको मैं कनेक्टिविटी लेके ही कराया हूँ, आप उसको वहाँ से देख के बेनिफिट ले सकते हो। साढ़े सात घंटे में आपका पूरा हो जाएगा, तो नॉट अ, मतलब ये ट्रेड ऑफ ठीक ठाक है। अगर आप उसको खुद से करने बैठोगे तो ज़्यादा टाइम लग सकता है, या फिर खुद से भी करो लेकिन इसी सोर्स से करना, और कहीं से करने की इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मोर देन सफाइस होगा, मोर देन सफाइस। इवन घटना चक्र की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक जो है कलेक्शन है आपको डिफरेंट पीसीएस और यूपीएससी क्वेश्चन बैंक की, इवन यूपीएससी में भी उससे क्वेश्चंस डायरेक्टली बन जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया हमारा हिस्ट्री वाला सेगमेंट फर्स्ट, मतलब मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाले पार्ट को हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। अब देखिए एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले बात आएगी यहाँ पे हिस्ट्री और Indian and Indian national movement में, इंडियन नेशनल मूवमेंट को हम लोगों ने देखा, ठीक है ना। बेसिकली क्या था इसमें 18, अच्छा इसके बाद और बताते हैं। जब आप घटना चक्र की बुक उठाओगे ना तो उसमें रिवोल्ट ऑफ 1857, अठारह सत्तावन की क्रांति आएगी, ठीक है ना। फिर आखिर नेचर एंड कॉज क्या था राइज ऑफ नेशनल मूवमेंट का, ठीक है, राइज ऑफ नियो नेशनलिज्म जो मॉडर्न नेशनलिज्म या फिर एक्सट्रीमिस्ट का बिगिनिंग कैसा था, गांधीयन ईरा क्या था, ये सारा का सारा आपको विथ प्रॉपर टॉपिक घटना चक्र वाले सीरीज में मिल जाएगा, उससे ज़्यादा करने की कोई जरूरत नहीं है। अब आते हैं एंशिएंट और मेडाइवल वाले पार्ट पे। एंशिएंट मेडाइवल आप तभी टच करना जब आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाले पार्ट को कर लेना। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाले पार्ट को करना ना, उसके बाद उठाना सिर्फ और सिर्फ पतली सी ल्यूसेंट जो आती है, उसमें एंशिएंट की मुश्किल से 15 से 20 पेजेस होंगे, उसको रीड करना। रीड करने के बाद आराम से जाना घटना चक्र पे और घटना चक्र को रीड कर लेना क्वेश्चन के साथ विथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, ठीक है। मैं CSIR के मतलब कुछ टाइम में मैं फ्री होता हूँ, मेरा कुछ पर्सनल वर्क है, उसके बाद मैं ये मेडाइवल और एंशिएंट भी डाल दूंगा। ऑलरेडी, ऑलरेडी मैंने देखो आपको लग रहा होगा ये मैं बता रहा हूँ, हो सकता है ये वो उसके लिए नहीं, ये इतना प्रॉपर वीडियो है कि मैं बता नहीं सकता हूँ। इवन मतलब इसको मैं प्राइवेट करके भी यूज़ करूँ तो भी मुझे बेनिफिट देगा, इस तरीके का वीडियो है, ठीक है ना। तो आप इससे जरूर बेनिफिट लेना, इतना कम समय में आपको इस तरीके का वीडियो मिल जाएगा कि आपको जरूरत नहीं पड़ेगा फिर कहीं और मूव करने का, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद मेडाइवल पे जाएंगे, पहले आराम आराम से, पहले सिर्फ घटना चक्र करेंगे, पहले सिर्फ ल्यूसेंट को रीड करेंगे। एंड जैसे मान लो एंशिएंट में आप गए और जैसे मान लीजिए हड़प्पन सिविलाइजेशन पढ़ लिए, हड़प्पन पढ़ लिए, हड़प्पन पढ़ने के बाद आपको मतलब याद तो रहेगा नहीं कि राइस हस्क कहाँ पे मिला, फिर डॉकयार्ड कहाँ पे मिला, चीज़ें याद नहीं रहेगी। अगर आप पहली बार हो तो ये चीज़ें याद नहीं रहेगी। लेकिन हाँ, उसके बाद जब आप घटना चक्र उठाओगे ना तो chapter by chapter, topic by topics आपको मिलेंगे क्लासिफिकेशन, उससे आप देख करके आराम से इसको लर्न कर सकते हो। और ये एक वन स्टॉप सोल्यूशन है, उससे ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं है। इन ल्यूसेंट को रीड करना है, फिर घटना चक्र सॉल्व करना है, ल्यूसेंट को रीड करना है, घटना चक्र सॉल्व करना है। घटना चक्र सॉल्व हो जाए, उसका जब रिवीजन की वक्त आए तो सिर्फ और सिर्फ ल्यूसेंट को देख लेना काफ़ी है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया। अब हम लोग बात करते हैं एक छोटे से चीज़, मतलब सबसे पहले तो एक चीज़ को समझते हैं, एक मिनट। इतना करने के बाद हम लोग बात करेंगे constitution of India, polity, governance and social justice, ठीक है। पॉलिटी ऑफ इंडिया, पहले हम लोग फोकस करेंगे पॉलिटी ऑफ इंडिया पे, ठीक है, polity of India, constitution of India पे और पॉलिटी पे। देखिए बहुत लोग सजेस्ट करेंगे लक्ष्मीकांत पढ़ लो, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो। देखो बहुत ज़्यादा वो नहीं है आपके पास, मतलब लग्जरी नहीं है कि आप लक्ष्मीकांत पढ़ने जाओ। हाँ ठीक है, अगर मैं, मैंने आपको कहा कि क्वाजी जुडिशरी प्रोसेस है या फिर क्वाजी स्टैचुअरी प्रोसेस है, तो आप उस चीज़ को रेफर कर सकते हो मतलब लक्ष्मीकांत से, या फिर कोई एक जो डाटा, जो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है, जैसे मान लीजिए सिंगल ट्रांसफरेबल कंसेप्ट अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप रेफर कर सकते हो। जुडिशियरी में मान लो जुडिशियल एक्टिविज्म समझ में नहीं आ रहा है तो आप रेफर कर सकते हो, लेकिन आप पूरी की पूरी बुक रेफर नहीं कर सकते हो, उसके लिए कंप्लीट एक महीना चाहिए जो कि आप एफर्ट नहीं कर सकते हो, ठीक है। एक महीना का अगर मान लीजिए बीस पच्चीस दिन तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो करना क्या है, करना ये है, सबसे पहले आपको ल्यूसेंट रखना है, ल्यूसेंट, लेकिन उसको पहले रीड नहीं करना है, उसको पहले रीड नहीं करना है। करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये तीन घंटे बीस मिनट की आई आई दृष्टि बुक आती है घटना चक्र की, उसमें पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन होता है और ये एनसीईआरटी की समरी वाइज रहती है, ठीक है। मतलब इसमें क्या होता है, पिक्टोरियली यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से वो रिवीजन करवाते हैं। तो ये तीन घंटे बीस मिनट में आप एक बार रीड करोगे तो हो सकता है आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में ना आए, एक रीड करोगे तो एक बार सुन लोगे तो बहुत चीज़ें आपको आने लगेंगी, लगेगा हाँ ठीक है। उसके बाद हम मूव करेंगे ल्यूसेंट पे। ल्यूसेंट पे मन करे तो ल्यूसेंट करना, नहीं तो डायरेक्टली घटना चक्र पे चले जाना। घटना चक्र कर लोगे, वहाँ से आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि देखो क्वेश्चन डायरेक्ट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट उसी तरीके के आएंगे, ये तो मैं आपको लिख के देता हूँ। आप इस वीडियो पे आके कमेंट करना एग्जाम देने के बाद, है ना। और अगर आपको मान लो यूपीएससी से टफ क्वेश्चन पूछ दे तो वो सबके लिए पूछेंगे, और उसके बाद क्या अभी आपकी जो मतलब जो भी प्रिपरेशन लेवल है आप उसको जज करके देख लो कि क्या आप इस समय में पर्टिकुलर इस टाइम में आप क्या थ्री हंड्रेड आवर्स की कहीं पे लेक्चर्स करके अटेंड करके एग्जाम देने जा सकते हो, तो नहीं जा सकते हो। तो उस तरीके से आपको मेंटालिटी डेवलप करना पड़ेगा, क्वेश्चंस के लिए हाथ चलाने पड़ेंगे, घटना चक्र को बार बार उठाना पड़ेगा, है ना। उसकी वीडियोस भी डली, आप उसको देख के बेनिफिट ले सकते हो, ठीक है। फिर मैं बात करता हूँ constitution of India and Indian polity की बात कर रहे थे, जिसमें हम लोग आई दृष्टि पिक्टोरियल वाली वीडियो डाल रखी है, प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल IAS PCS Simplified में मिल जाएगी, आराम से उसको देख सकते हो, ठीक है। फिर घटना चक्र से एमसीक्यू लगाना है अच्छे से, तमीज से, मतलब जैसे मान लो एक भी चैप्टर मिस नहीं करना है। जैसे मान लो कि प्रेसिडेंस वाला चैप्टर हो गया, ये मत समझना कि ये नहीं आएगा, आएगा, कनेक्टिविटी रखना है और उसको याद करना है। जैसे पार्लियामेंट का चैप्टर हो गया, चार पांच चैप्टर दे रखा है, तो उसको आराम आराम से करेंगे कि यहाँ से दो क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, चाहे कोई भी एग्जाम दे लो, तो उसको अच्छे से करना है, ठीक है। ये करने के बाद कुछ करंट अफेयर्स आएंगे। देखो एक घटना चक्र की आई दृष्टि की बुक आती है, ठीक है। देखो ऐसा नहीं है घटना चक्र मुझे स्पॉन्सर दिया है ऐसा कुछ भी, उस उनकी जो कंटेंट होती है ना वो किसी भी एग्जाम ओरिएंटेशन में काफ़ी ज़्यादा रहती है, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको, है ना। तो अब उसको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक ही तो है, कोई उनका तो क्रिएशन है नहीं, तो आप इसको कर सकते हो आराम से। तो करंट अफेयर कैसे मैं बता दूँ, दो बुक को मैं रेफर करूंगा। मैं बता सकता हूँ कि स्पीडी पब्लिकेशन की बुक आती है, ठीक है, क्योंकि करंट अफेयर रहेगा वन लाइनर, मैं पहले बता दे रहा हूँ। और एक आती है आपको तो जो पिक्टोरियल वाली एक करंट अफेयर आती है उनकी ईयरली, ठीक है, ईयरली वैसे मंथली भी आती है लेकिन ईयरली वाली ज़्यादा सही रहता है। अप्रैल दो हज़ार तेईस तक मैंने कराया था, यूपीपीसीएस का एग्जाम था उस वक्त तो मैंने कराया था। उसके बाद अभी बुक आने वाली है जनवरी के आसपास, दस दस जनवरी के आसपास आने वाली है। तो उस बुक को मैं पूरी की पूरी कंप्लीट करंट अफेयर करा दूंगा, ठीक है। लेकिन मैं फिर भी बोलूँगा आप एक अलग सोर्स भी रखो, किसी और चैनल को भी फॉलो करो। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो डालते रहते हैं, जैसे उत्कर्ष की चैनल है, ठीक है। वैसे वैसे मुझे उनका वो मतलब बहुत स्मार्ट वे नहीं लगता, लेकिन हाँ आप पढ़ सकते हो उनका बहुत अच्छा तरीके से वो मतलब रीड करते हैं, तो वहाँ से देख सकते हो, studyiq देख सकते हो, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप फॉलो कर सकते हो, वन लाइनर या फिर ईयरली या फिर हाफ ईयरली करना। ऐसा मत करना कि बहुत ज़्यादा परेशान। देखो एग्जाम आपका मान लो, मैं एक सिनेरियो देता हूँ, फेब में है, ठीक है ना, तो आप बहुत से बहुत अगस्त तक जाओ, पहले अगस्त से फेब जैन तक की अच्छे से करो, मतलब तमीज़ से, उसके बाद ही उसके पीछे जाने की सोचना। पहले ये मत सोचना कि यार एक काम करते हैं, मैं हूँ अल्फा, मैं एक काम करता हूँ जनवरी से शुरू करता हूँ, जनवरी 2023 से जनवरी 2024 तक, ऐसे करने की जरूरत नहीं है। पहले लास्ट सिक्स मंथ का बहुत ही ठोस कर लो, बहुत अच्छे तरीके से तमीज़ से कर लो। देखो अगर आप अगर आप मान लो कंफर्टेबल नहीं हो करंट करंट अफेयर में, तो एक काम करना, पहले तो जाके स्पीडी पब्लिकेशन की एक पतली सी बुक आती है ब्लू कलर की, वो लेके आ जाना। वो लेके आओगे, उसके पीछे सबसे पीछे पलटना, उसमें ना मंथ वाइज वन लाइनर्स दिया रहता है, मंथ वाइज वन लाइनर्स लगभग देखो तीन सौ वन लाइनर्स हर मंथ दिए होते हैं। और एक बेसिक रिवीजन के लिए ना बहुत अच्छी है, मतलब फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के लिए, जैसे एग्जाम हो गया सीजीएल के लिए, फिर पीसीएस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आप उसको लेके आना और उसको एक बार मंथ वाइज रीड करना, अगस्त से लेकर के जनवरी तक। मैं आपको अभी भी सजेस्ट कर दे रहा हूँ, अगस्त से जनवरी तक पहले माथा मारना, उसके बाद ही कहीं जाके मूव करने की कोशिश करना, ठीक है ना, अगस्त टू जैन तक। तो यहाँ तक करने के बाद जब आपको लगे कि हाँ ठीक है, और एक रीड नहीं, कम से कम तीन रीड चाहिए इस डेढ़ में, दो महीने में तीन रीड चाहिए, तो फर्स्ट रीड हो गया, उस पर एक जाके से पेपर पे टिक कर देना, फिर दूसरी रीड, तीसरी तीसरी रीड ऐसे कर देना। इससे क्या होगा ना, आप देखना, भले ही आप मुझे आपको लगेगा कि आप मैं बहुत ज़्यादा फैंसी चीज़ें यूज़ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप करंट अफेयर में लगभग अगर मान लो मान लो बीस क्वेश्चन पूछता है तो आप सोलह सत्रह करके आओगे, ठीक है। उसके बाद जो आई दृष्टि की ईयरली बुक आएगी वो मैं प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ कंप्लीट बुक डाल दूंगा, तो वो आपको मिल जाएगा। तो ये हो गया हमारा करंट अफेयर, ये हो गया हमारा constitution of India and polity, ये हो गया हमारा हिस्ट्री का। तो इस तीनों में आप कंफर्टेबल रहोगे। और मेरी बात मानो कि बहुत लोग बहुत तरीके से बात करेंगे, बहुत डराएंगे भी। मैं तो देखता हूँ कि हर दिन एक नई स्ट्रैटेजी बताते हैं, लेकिन उससे डरने की जरूरत नहीं है। पहले ये देखो पेपर का लेवल कैसे क्या डिसाइड करेगा। हो सकता है कभी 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 हमारा वो समय खराब चल रहा होता है, पेपर कुछ भी डाल देंगे, लेकिन आप अगर उसके उसके अकॉर्डिंग तैयारी करोगे तो आपके पास आप इस तैयारी को कर नहीं पाओगे, आप रेस से बाहर हो जाओगे। तो पहले अपने आप को एक पोजीशन में क्रिएट करो, फिर अगर आपका तैयारी अच्छा हो जाए तो फिर मैं आपको कुछ कुछ विजन्स की या फिर कुछ एडिशनल मटेरियल टेलीग्राम चैनल पर डालूंगा ias pcs Simplified पे, उसको कलेक्ट करना और ईजिली रीड कर जाना, ठीक है। ये हो गया हमारा history of India, current affair and then ये तीन चीज़ हो गया। देखिए अब देखो मुझे ये बताओ, करंट इवेंट और नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में आप उठाना उस बुक को, स्पीडी वाले को, आपको खुद पता चलेगा पढ़ना क्या क्या है। नेशनल में नेशनल इश्यूज, इंडियन इकोनॉमी वाला सेगमेंट, इंडियन पॉलिटी वाला, जुडिशियरी वाला, इन्वायरमेंट वाला, साइंस एंड टेक वाला। देखो ये जो है ना, science and tech schemes, sports, reports, committee and commissions, awards and honours, accident and calamities, first in India, ये आपको स्पीडी में मिलेगा। स्पीडी में जो मिलेगा ना वो वन लाइनर होगा, ठीक है, आप उसको अपने तरफ से रीड करके रखना। फिर मैं क्या करूंगा, मैं आऊँगा जब मुझे जनवरी दस के बाद वो बुक मिलेगी, मैं जब फ्री होऊंगा मैं स्टार्ट करूंगा वो जो मंथली उनकी ईयरली बुक आ गई ना, उसमें ये चीज़ काफ़ी डिटेल्ड वे में होगा, मतलब हाफ ऑफ पेज की वो नोट्स बना के देते हैं, उसमें वो अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हैं। ये सारी टॉपिक इसी वे में उनमें सजी हुई मिलेगी और मैं उस, आपको एक्सप्लेन कर दूंगा वन बाई वन। अगर आपको लग रहा है कि ऐसा मैं कर सकता हूँ तो आप जाना, ऑलरेडी मैंने आई दृष्टि घटना चक्र की करंट अफेयर डाली थी अप्रैल दस तक, वो अपडेटेड है 2023 वाली, उसको आप जाके एक बार देखना, आप, आपको उससे बेनिफिट बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। Same goes with international current affair, important summits and events, international awards, first in the world, international leadership, international reports, ठीक है ना, जैसे हेल, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स हो गया, ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट्स आते हैं, पॉवर्टी इंडेक्स हो गया, हंगर इंडेक्स हो गया, इस तरीके का बहुत सारी चीज़ें आती हैं। साइंस में क्या हो जाएगा, स्पेस हो जाएगा, फिर स्पेस में डिफेंस हो जाएगा, फिर डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स हो जाएंगे, ठीक है, तो उसको समझेंगे। बहुत सारे जियोग्राफिकल इवेंट होते हैं, मैप बेस्ड क्वेश्चंस पूछते हैं, जैसे हाउथी रिबल्स अभी क्या कर रहे थे, अटैक कर रहे हैं, ईरान क्या कर रहा है, एग्रेसिव है, इन ग्रीस और जैसे मान लो पैलेस्टाइन और इसराइल क्या कर रहा है, तो आपस में लड़ रहा है, ठीक है ना। इसी तरीके से रशिया वाला, ठीक है ना, काइव कहाँ पे है, फिर ये सारी चीज़ें आपको समझनी है, कहाँ कहाँ कैसे कैसे, ये सारा चीज़ आपको मिल जाएगा उस बुक में। पहले मैं चाहता हूँ कि आप बेसिक रीडिंग करके रखो, आप वैसे जहाँ से भी कर रहे हो पहले उसको तैयार करो, उसके बाद फिर स्पीडी जरूर एक बार रीड करना। मैंने आपको बताया कि पूरी बुक पहले मत खोलना, पहले सिर्फ और सिर्फ मंथली वाले पोर्शन पे जाना, जो लास्ट में रहता है टॉप 300 वन लाइनर्स, एमसीक्यू भी नहीं, वन लाइनर्स रहता है, उसको रीड करना, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा हम लोग इंग्लिश की, ठीक है, English language and language and comprehension की, ठीक है। देखिए आप मेरी मानना SSC CGL previous year question bank, ठीक है, वहां से ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है, ये आपको मोर देन सफाइस हो जाएगा SSC CGL previous year question bank. अच्छा आप कहोगे यार अब जो टॉपिक मेंशन है, मेंशन है, ठीक है, जैसे मान लो प्रीपोजिशन है या फिर जो भी टॉपिक्स मेंशन है, आप एक काम करना, कुछ नहीं करना है, सीधे लिखना, जैसे मान लो इडियम्स एंड फ्रेजेस है स्लैश एसएससी सीजीएल, ठीक है, जो भी फैकल्टीज आ जाए, मोस्टली कोशिश करना नीतू मैम की कोई वीडियोज मिल जाए वो देख लेना, या एक निमिषा बंसल मैम है उनकी देख लेना, ठीक है, तो आराम से उसको रेफर करना। इस पर बहुत ज़्यादा टाइम मत देना, मेरी मानो आप यहाँ पे ग्रामेटिकल वे में आप विद्वान नहीं बनोगे, लेकिन हाँ क्वेश्चंस कैसे पूछते हैं, क्या पूछते हैं, कम से कम समय में क्या पढ़ के जाना वो सही रहेगा। तो आप बस टॉपिक्स लिखना, जैसे मान लो ईडियम्स एंड फ्रेजेस लिखे आप, ठीक है, स्लैश एसएससी सीजीएल लिख लो या नीतू मैम लिख दो, वो आ जाएगा वीडियो, उसको देख लेना। हो सके तो एक दो पेज की नोट्स बना के रख लो, ईडियम्स एंड फ्रेजेस का कोई सीट मिल जाए वहाँ पे रख लो, ठीक है, तो आप उससे बेनिफिट ले सकते हो, ठीक है, इतना आपको पहले ध्यान देना है। अब बात करते हैं नेशनल जियोग्राफी की, ठीक है ना। नेशनल जियोग्राफी का क्या मतलब है, इंडियन जियोग्राफी। देखिए इंडियन जियोग्राफी की ना मैं 18 आवर्स की एक वीडियो लाया हूँ, ठीक है, 18 घंटे की पूरी की पूरी घटना चक्र, और मैं, मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस तरीके का वीडियो, इस वीडियो में जितना कंटेंट है उतना घटना चक्र की पूरी की पूरी यूट्यूब पे किसी ने नहीं डाला होगा, ठीक है। बहुत सारे लोग डालते हैं, वो कट करके डालते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन नंबर 2, मतलब टोटल, टोटल बुक से निकालते हैं 500 क्वेश्चन। इस पूरे बुक में अगर मान लो 5000 क्वेश्चन है तो मैंने 5000 की 5000 क्वेश्चन करवाए हैं, 18 घंटे में आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा। इससे बाहर एक भी क्वेश्चन अगर आ गया तो आप आकर के चैनल को रिपोर्ट कर सकते हो, ठीक है, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ये तो मैं दावे के साथ कहता हूँ, ठीक है। मतलब रेयर 1-2% की बात अलग है, लेकिन इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। 18 आवर या 19 आवर की वीडियो है, आप कंप्लीट इंडियन ज्योग्राफी इस पर रिलाई कर सकते हो 100%। आपको कुछ रीड करना है, अगर आपको कुछ मान लो रीड करने का मन है तो आप ल्यूसेंट रीड कर लो या एनसीईआरटी रीड कर लो, लेकिन घटना चक्र से दूर जाने की जरूरत नहीं है इस चीज़ के लिए, एकदम हंड्रेड परसेंट ये मैं, मैं मतलब मैं दावा करता हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से वेल डिजाइन क्वेश्चंस हैं। मतलब हर एक पोर्शंस पे इंडस्ट्रीज में हर एक पोर्शन, जैसे मान लो मिनरल्स मटेरियल पढ़ रहे हैं ना, तो उसमें लगभग पंद्रह सोलह चैप्टर दे रखा है। क्या दे रखा है, तो मतलब आयरन के लिए अलग चैप्टर है, कॉपर के लिए अलग चैप्टर है, मतलब एक एक चीज़ है ना, एक एक चीज़ अपडेटेड है। और एक और चीज़, इसको पढ़ने के बाद मैं आपको बता देता हूँ, minerals, agriculture, economy survey, budget, ये चारों की डाटा आपको मैं डाल दूंगा। ये चारों की डाटा मैं आपको टेलीग्राम चैनल IAS PCS Simplified पे डाल दूंगा, वहां से लेना। एग्जाम से पहले उसको एक दो बार रीड कर लेना, ठीक है। चलिए अब एक और एक तमीज की बात करते हैं। Welfare schemes for vulnerable sections of the population by the central and state, ठीक है ना। कुछ स्कीम्स आते थे, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम हो गया या सेंट्रल सेक्टर स्कीम हो गया। स्पॉन्सर्ड करने का मतलब हुआ कि सेंट्रल सेंटर जो है वो स्पॉन्सर करेगी। स्पॉन्सर क्यों करेगी भाई? क्योंकि यहाँ पे हमारे इंडिया में जो फेडरल स्ट्रक्चर है ना हमारे डेमोक्रेसी की, तो वो क्या है, थोड़ा सा स्क्यूड सिमेट्री है। मतलब क्या है, सेंटर थोड़ा सा थोड़ा सा डोमिनेट हो जाता है स्टेट पे, कहने को थोड़ा सा, लेकिन थोड़ा सा डोमिनेट करता है। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, जब भी फाइनेंशियल वो ऑब्लिगेशंस आते हैं तो सेंटर क्या करता है, कभी बोलता है मैं आपको सेवेंटी परसेंट आपको इस स्कीम के लिए पैसे दूंगा, थर्टी परसेंट आप खुद कंट्रीब्यूट करोगे। हिली स्टेट में, नॉर्थ ईस्ट स्टेट में चले जाओगे तो नाइन्टी परसेंट मैं दूंगा और टेन परसेंट आप दोगे, या फिर मान लो लेह लद्दाख में। तो ये कौन सा हो गया, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम हो गया। मतलब मैं स्पॉन्सर कर रहा हूँ लेकिन कुछ आपको भी कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। सेंट्रल सेक्टर स्कीम कहने का मतलब हुआ कंप्लीट मैं ही दे दूंगा, आप बस बैठ के देखना और उसको प्रोसीड करवाना, ठीक है। तो ये स्कीम्स कुछ पूछे थे, वैसे स्कीम्स जो वेलफेयर के लिए थे। मैंने ईपीएफओ का एग्जाम हुआ था उस वक्त मैंने खुद से अपनी हैंड रिटन में एक बनाया था पीडीएफ, उसमें बहुत सारे central sector scheme, central sponsored scheme और बहुत सारे वैसे स्कीम्स जो कि लॉज, इंस्टीट्यूशंस और उसके बॉडीज पर डिपेंडेंट है, ठीक है ना, जो हमारे vulnerable sections, poor sections, below poverty line के नीचे जो है उनको अपलिफ्ट करेंगे, उनकी मैंने बनाई थी। मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट वेट कर लो। अब देख लो इस पीडीएफ को, देखो सोशल सिक्योरिटी स्कीम में Mahatma Gandhi national rural employment guaranteed scheme, MG NREGA, ठीक है। तो देखिए इसके बाद पीएम ग्राम सड़क योजना, पीएमजीएसवाई, फिर देखो मैंने इसमें समझा दिया है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम और सेक्टर स्कीम क्या होता है। इसी तरीके से आप देखोगे पीएमजीएसवाई टू, फिर Deendayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission NRLM, इसी तरीके से सब स्कीम जो डे एनआरएलएम का आता है, फिर ग्रामीण कौशल्य योजना डीडीयू जीकेवाई, फिर आप देख सकते हो श्यामा प्रसाद मुखर्जी रर्बन मिशन, ठीक है, फिर नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम, फिर देख सकते हो फूड ग्रेन प्रोग्राम जो आया था, और ये बिल्कुल ये ऑब्वियसली सोशल सिक्योरिटी स्कीम है, वल्नरेबल सेक्शंस के लिए है। मिशन अंत्योदय हो गया, ठीक है, आयुष्मान भारत स्कीम हो गया, कौन बेनिफिट लेगा इससे? प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृ अभियान जो प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए होता है, जननी सुरक्षा योजना हो गया, फिर जनानी शिशु सुरक्षा योजना कल्याण योजना हो गया, मिशन इंद्रधनुष हो गया, ठीक है, फिर पीएम वायु वंदना योजना हो गया ओल्डर ओल्ड ओल्डर लोगों के लिए, ठीक है, वल्नरेबल सेक्शन हमारे सोसाइटी के तो वही हैं, ठीक है, फिर बहुत सारे हैं, मतलब आप, आप इसको तो अभी ले लेना आगे, मतलब टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना तो ये तो अभी ले लेना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना P P M J J B Y, ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हो पीएम मुद्रा योजना, ठीक है, फिर स्टैंड अप इंडिया, उसी तरीके से आप ये पीडीएफ को आप अभी कलेक्ट कर सकते हो टेलीग्राम चैनल पे, मैं फिर से रील्स को अपलोड कर दूंगा। तो ये सेक्शन तो आप यहीं पे तम, तमीज़ से सुलटा लेना। फिर फिर भी जो अपडेट्स आएंगे ना वो घटनाचक्र आई दृष्टि वाले बुक में आएंगे, वो मैं उसको वहाँ से और अपडेट कर दूंगा, ठीक है। अब बात करते हैं जनरल साइंस वाले पार्ट पे। जनरल साइंस कहने का मतलब हुआ जनरल साइंस में physics, chemistry and biology segment. देखो करना क्या है इसमें, अगर आपका पोर्शन ये वीक है, ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री घटनाचक्र डाल रखा है, ठीक है, चैनल पे, यूट्यूब पे, और ये काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएटेड टॉपिक था मेरा, तो आप इसको यूज कर सकते हो, नहीं तो आप खुद से ही घटनाचक्र सॉल्व कर सकते हो। घटनाचक्र में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के सेगमेंट में ला दूंगा। बहुत ज़्यादा मतलब अगर तीन चार सौ मैसेज मुझे बायो सेगमेंट के लिए मिला है, तो मैं इतना तो जरूर जानता हूँ CSIR exam से पहले मैं डाल दूंगा उसको, लेकिन अभी मैं एट प्रेजेंट प्रॉमिस नहीं कर सकता हूँ, लेकिन डाल दूंगा, ठीक है। तो ये सेगमेंट मैं कंप्लीट आपको मिल जाएगा, यहाँ पे अवेलेबल है, आप देख सकते हो। केमिस्ट्री वाला सेगमेंट आपको सिर्फ आठ घंटे में कंप्लीट केमिस्ट्री हो गया, घटनाचक्र में जितनी भी चीज़ें अवेलेबल हैं सारी मिल जाएंगी, ठीक है। उसके बाद जनरल साइंस फिजिक्स मैराथन आपको नौ घंटे में कंप्लीट ओवर है, इससे बाहर क्या करना है, कुछ नहीं करना, कोई करने की जरूरत ही नहीं है। फिर बात करेंगे एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की। देख लीजिए साढ़े चार घंटे की एक वीडियो है, पिक्टोरियल आई दृष्टि घटना चक्र की, उससे भी आप देख सकते हो, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। कल ही या परसों मैंने डाला है इसको, ठीक है, तो आप उससे बेनिफिट ले सकते हो। चलिए और, और देख लेते हैं कुछ। और अगर बात करें, सबसे पहले समझते हैं अब कुछ ऐसी टॉपिक्स जो आपको परेशान करेंगी, जो सीजीएल वालों को परेशान करेंगी, कुछ ऐसी टॉपिक्स जो नॉर्मल पीसीएस कैंडिडेट या यूपीएससी कैंडिडेट को परेशान करेंगी। देखिए general intelligence, reasoning and mental ability की बात कर लेते हैं। इलोंगेटेड Syllabus मेंशन्ड है, उसमें टॉपिक लिखना स्लैश एसएससी सीजीएल लिखना, काम हो जाएगा आपका, उससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्लियर है। एसएससी में से बहुत सारे फैकल्टीज़ हैं जो काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं, आप उनसे रेफर कर सकते हो। अरिथमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए एक आदित्य रंजन सर आते हैं, ठीक है, आदित्य रंजन सर की एक प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, सत्तर से बहत्तर वीडियो, सेवेंटी या सेवेंटी टू वीडियोस होंगी उसमें। उसको आप अगर तमीज़ से कर लोगे कुछ प्रैक्टिस के साथ, मतलब हर टॉपिक में दस पंद्रह क्वेश्चन रिवाइज कर लोगे, क्वेश्चन कहाँ से लाओगे, SSC CGL previous year question, उससे ज़्यादा आपको देखना ही नहीं है, एकदम नहीं देखना, आप चाहे कोई कुछ भी बोल दे, कैट वैट मैट मत करने लगना, एसएससी सीजीएल की कर लेना, या फिर अगर बहुत मन करे ना, बहुत तमीज़ से मन करने लगे तो यूपीएससी की जो सीसैट की पेपर आती है उसको कर लेना। अरिथमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी में उससे ज़्यादा बाहर कहीं कुछ नहीं जाने वाला है। कहाँ से करना है, आदित्य रंजन सर की एक प्लेलिस्ट है, सत्तर सेवेंटी सेवेंटी टू वीडियोस मिलेगी आपको, यूट्यूब पे ही मिल जाएगी, सेम नेम से सर्च करना आपको मिल जाएगी। बेसिक मैथ्स की वीडियो है, सेवेंटी टू वीडियोज होंगे, जो टॉपिक्स आपको करना है उस टॉपिक को उठा के करते चले जाना। जनरल साइंस मैंने आपको बता दिया कहाँ से करना है। घटनाचक्र अगर आपको और पढ़ने की इच्छा है तो आप वहाँ से कर लेना ल्यूसेंट से, ठीक है। अब देखिए economic and social development, general issues on environment and ecology, ठीक है ना, environment ecology and biodiversity climate. देखिए यूपीएससी वाले हो, पीसीएस वाले हो, आप तो पढ़ रखे हो बहुत तमीज़ से, और अगर आप नहीं पढ़े हो इसको तमीज़ से तो एक काम करना, जो मैंने पिक्टोरियल वाली बुक दिखाई वो प्लस इसकी घटना चक्र की पीडीएफ मिल जाएगी आपको टेलीग्राम पे, वहाँ से या फिर बुक खरीद लेना, उसकी उसकी टिक मार देना, ठीक है, उससे ज़्यादा मत करना। फिर हम लोग बात करते हैं एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड की। देखिए यूट्यूब पे जाना, ठीक है, एक स्लीपी क्लासेस है यूट्यूब पे, एक स्लीपी क्लासेस है, उसकी सेवेंटी सेवेंटी टू वीडियोज़ है, दस दस मिनट की हर वीडियो आपको मिलेगी, दस से पंद्रह, दस से पंद्रह या सोलह सत्रह मिनट की। वहाँ पे जाना, जो भी टॉपिक्स मेंशन है ना उस टॉपिक को सर्च करना, या फिर उसी वीडियोज़ में थोड़े थोड़े करके थोड़े थोड़े करके चीट सीट बना लेना, एक हाफ हाफ पेज की, हाफ हाफ पेज की, मुश्किल से पंद्रह बीस या मान लो कि चालीस पेजेस की भी बनी, डेली अगर आधे घंटे भी दे रहे हो तो ये आपका यहाँ से बेड़ा पार हो जाएगा आराम से। बहुत ज़्यादा सर देखो, जो नहीं कर रखे हो आप लेक्सिकन पढ़ने जाओगे नहीं, नहीं कर रखे हो तो अंसारी सर की नोट्स पढ़ोगे नहीं, यूपीएससी वाले सेगमेंट को उठाओगे नहीं, क्यों परेशान नहीं होना है, तमीज़ से करोगे तो इतने इतने मोर देन सफिशियंट होंगे क्वालिफाई करने के लिए। तो आप एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड वाले सेगमेंट में यूट्यूब में स्लीपी क्लास में चले जाना, उनकी प्लेलिस्ट है, सत्तर बहत्तर वीडियो है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा। और क्वेश्चंस तो एमसीक्यूज में ही आएंगे, कोई इसमें आपको डिटेल में लिखना नहीं एनालिसिस, तो एमसीक्यूज आप आराम से कोप अप कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब देखिए decision making and problem solving आता है। ये आप डिसीजन मेकिंग पे क्वेश्चंस कुछ कराया जाता है ओनली IAS पे, ठीक है, ओनली IAS एक चैनल है, ठीक है, इसमें सुमित रेवाड़ी सर करवाते हैं कभी कभी, तो आप वहां से देख के कुछ देखो बेसिक आप दस पंद्रह क्वेश्चंस देखोगे ना तो आपकी खुद ना खुद जनरेट हो जाएगी, हाँ ठीक है इस तरीके से डिसाइड कर सकते हैं, है ना। एथिक्स वाले में ही आपको question and answer, problem solving, decision making का कंसेप्ट आएगा, तो आपको उसको कहीं अलग से नहीं करना है, ठीक है। मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिसेस आप वेट करना, मैं कुछ ना कुछ इसके लिए कुछ ना कुछ लाने वाला हूँ इसके लिए, वो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा, ठीक है ना। Basically management principle and practices क्या होता है ना, ये एमबीए वाले लोगों का ये syllabus में आता है। बेसिकली जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, सिक्स सिग्मा, ठीक है, बॉम्बे के डब डब्बे वाले हैं ना, वो इस पर काम करते हैं। सिक्स सिग्मा मॉडल क्या कहता है ना कि एक इतनी एफिशिएंट वर्किंग होती है कि डिब्बे वाले में आज तक, मतलब मान लो मिलियंस ऑफ डब्बा, मतलब जो लंच बॉक्स होता है वो एक्सचेंज हुआ है, लेकिन आज तक बहुत रेयर केसेस हैं जहाँ पे डब्बा किसी का किसी के पास चला गया। तो आखिर वो किस प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं? सिक्स सिग्मा पे वर्क करते हैं। मोटोरोला कंपनी किस प्रिंसिपल पर वर्क करती थी? सिक्स सिग्मा पे वर्क करती थी, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें हो गई। फिर आपको मैनेजमेंट में किस तरीके से, मैनेजमेंट में फिर जॉब्स प्रोफाइल कैसे होगी, फिर एनालिसिस कैसे करेंगे, फिर किस तरीके से, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत ही बेसिक है। देखो अगर आप चाहोगे तो कॉमर्स वाले में या मैनेजमेंट वाले में ये पूरी एनसीईआरटी इग्नू पे मिल जाएगी, लेकिन इतना करने का जरूरत नहीं है। कुछ पंद्रह बीस पच्चीस पेजेस में मैं कुछ कुछ ना कुछ तो सोर्स लाऊंगा बहुत तगड़ी सी, उससे कर लेना, वो ज़्यादा सफाई होगा, बहुत ज़्यादा इसमें मरने की जरूरत नहीं है। नेशनल ज्योग्राफी मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको। तो देखो मुझे लगता है ना कि इससे ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो चीज़ें एक्स्ट्रा है उसके लिए परेशान मत होना। स्लीपी क्लासेस मैंने बता दिया एथिक्स और इंटीग्रिटी के लिए, डिसीजन मेकिंग भी वहीं से हो जाएगा, नहीं तो ओनली IAS की देख लेना। अच्छा एक चीज़ जानना, कभी कभी क्या होता है ना, लास्ट सिक्स मंथ की करंट अफेयर्स आती है, जैसे पॉलिटी की हो गई, जैसे इन्वायरमेंट की हो गई, जैसे एथिकल डिलेमा की हो गई। तो वैसे क्या करना ना, एक काम करना, ये सारी मिल जाएगी आपको ओनली IAS पे, ठीक है। या फिर आप जिस चैनल को फॉलो करते हो, जैसे बाईजूस हो गया, स्टडी के हो गया, वहाँ पे आपको मिलते रहती हैं ऐसे करंट अफेयर। लास्ट सिक्स मंथ जो छोटी वीडियोस हों उस पर उस पर रिलाई करना, बहुत ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, जो स्कीम्स वाली वीडियो होगी उसको मैं स्कीम्स वाली जो पीडीएफ होगी ना विजन IAS की, वो मैं अपलोड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, IAS Simplified पे, ठीक है। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो भी आप जुड़ सकते हो Telegram channel with the same name at the rate IAS PCS Simplified. देखिए आप बहुत चीज़ तैयारी कर सकते हो। अभी एट प्रेजेंट भी लगभग सेवेंटी परसेंट आप प्रिपरेशन मेरे चैनल से कर सकते हो। इसके बाद मैं और भी आपको रास्ते बता दूंगा, कम से कम इतना तो होगा कि आप बर्डन फील नहीं करोगे, आराम से जाओगे, ठीक है। चलिए, तो बर्डन नहीं फील हो और आपको लगे कि एक पोजीशन आ गया है, ठीक है ना। CSIR section officer, assistant section officer का एग्जाम, सीटें अच्छी हैं। देखो अभी मैं इस पर क्यों बनाया, क्योंकि मुझे लगा ना कि अभी देखो यूपी पीसीएस की वो आई है, नोटिफिकेशन आई है, दो सौ बीस सीटें हैं, एमपी पीसीएस की नोटिफिकेशन आई है, सिक्सटी सीटें हैं, तो बहुत लोग डिसअपॉइंट डिसअपॉइंट हो रखे थे। मुझे लगा कि ये बता देना चाहिए कि एटलीस्ट आपके पास एक ये मौका है जिसको आप अच्छे तरीके से देख सकते हो, साइंटिफिक एडवांसमेंट आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो, टेक्नोलॉजी पे बात कर सकते हो, इनोवेशंस एंड डिस्कवरीज पे बात कर सकते हो, ठीक है। आप आप डायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर सकते हो इसमें। फिर साथ साथ में आपको प्रेस्टीज एंड रिकॉग्निशन होगा ही, प्रोफेशनल डेवलपमेंट होगा ही, करियर अपॉर्चुनिटीज़ भी रहेंगे, कॉम्पिटिटिव सैलरी एंड बेनिफिट्स तो रहेगा ही रहेगा, जॉब सिक्योरिटी रहेगा, कंट्रीब्यूशन नेशनल डेवलपमेंट में आप करोगे ही किस तरीके से, आपको लगेगा नहीं कर रहे हैं लेकिन करोगे आप, ठीक है ना। जैसे हो गया, बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है CSIR, जैसे नेशनल डेवलपमेंट में बहुत सारे सेक्टर्स में, जैसे हेल्थ केयर हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, बहुत सारा, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि किस तरीके से तमीज़ से इसकी प्रिपरेशन करनी है। प्रिपरेशन का सोर्स मैंने बताया है, आप उस पर रिलाई कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। इतना करके देखो आपको कॉन्फिडेंट नहीं होगा। अच्छा हाँ, टेस्ट सीरीज का बच गया एक टेस्ट सीरीज का मैं आपको बताता हूँ। देखो आप टॉपिक वाइज भी टेस्ट सीरीज कर सकते हो ना, सबसे ज़्यादा देखो कोई भी एक ब्लेम करे ना टेस्ट सीरीज मेरे से मैच करेगा, बिल्कुल मत रिलाई करना। और Cutoff के पीछे कभी मत भागना, Cutoff Cutoff सुनने की जरूरत नहीं है। ये एग्जाम दो हज़ार तेरह में हुआ था, दस साल के बाद हो रहा है, तो किसी को कुछ भी नहीं पता कि Cutoff क्या होने वाला है, कैसा टेस्ट आने वाला है, क्या होने वाला है। तो उससे पहले जो उसकी syllabus भी चेंज हो गई है। फिर भी मैं आपको बहुत सजेस्ट करूँगा, टेस्ट बुक ऐप है एक, ठीक है ना। फिर भी मैं फिर से मेंशन कर दे रहा हूँ, कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज तो जरूर मिल जाएगा। हाँ, लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि ऑल्दो आप इसको सॉल्व करो, लेकिन इससे ये आप हर्ट मत होना, मतलब ये जरूरी नहीं कि इस टाइप का क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। बस आप टॉपिक्स पे ओरिएंटेशन रखना कि हाँ ये टॉपिक्स मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो आगे मैं मूव करूँगा, ठीक है। तो इसको कर लेना, बाकी जुड़ जाना। और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे घटनाचक्र में मैं कुछ कुछ और लाने वाला हूँ, हिस्ट्री हिस्ट्री की ला दूंगा, बायोलॉजी तो श्योर ला दूंगा अब, लेकिन इसमें टाइम लगेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अभी तुरंत ला दूंगा, अभी अब जस्ट इंजॉय कर लेना, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। This is all about how you how you should prepare CSIR exam without any coaching, ठीक है ना। बिना किसी Coaching के प्रिपरेशन करना, कहीं पे कोई कोर्स वोर्स लेने की जरूरत नहीं है। जो कोर्स में पढ़ाएंगे ना यार दो महीने में, आप मेरी मानो सारी की सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मिल जाएगी आपको, ठीक है ना। और टेलीग्राम जिंदाबाद, थैंक यू.